हाय दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का YouTube channel Education Guruji पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने दी है रीट की परीक्षा और आप थोड़े ही अंकों से रीट में रह रहे हैं या आपको ऐसा लग रहा है कि इतने अंक और आ जाते तो मैं रीट परीक्षा में मेरिट में आ सकता था, तो इसके खिलाफ आपने थोड़े दिन पहले आपत्तियां भी दर्ज कराई होगी। लेकिन आपत्ति से जुड़ी एक बात और आई है कि 31 तक आप जो आपत्तियां हैं वो दर्ज करवा सकते हैं, जिसमें 30 तक तो आप फर्स्ट लेवल की है और 31 मार्च तक आप सेकंड लेवल की जो आपत्तियां हैं वो दर्ज करवा सकते हैं। राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा की आंसर की उत्तर तालिका पर 30 व 31 मार्च तक आपत्तियां दर्ज कराई जा सकती है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान ने रीट प्रथम लेवल की आंसर की, की 15 मार्च और लेवल द्वितीय की आंसर की 16 मार्च को जारी की थी। तो आप लेवल प्रथम की 30 मार्च तक लास्ट डेट है और सेकंड की 31 मार्च। और दोस्तों, इसमें सबसे खास बात यह है कि अगर आपने आपत्तियां दर्ज कराने के बाद में उनको साइट पर जाके लॉक नहीं किया, उनका लॉक ऑप्शन पर ओके नहीं किया, तो बोर्ड के द्वारा जो आपकी आपत्तियां हैं वो निरस्त कर दी जाएगी और आपकी आपत्तियां वो स्वीकार नहीं की जाएगी। तो दोस्तों, आज आपके पास लेवल प्रथम वालों के लिए अंतिम मौका है और लेवल द्वितीय वाले जिन्होंने जो आपत्तियां लगाई वो भी आज ही लॉक कर दें। साइट बिजी रहने के कारण आपकी साइट नहीं खुल सकती है। तो दोस्तों, जिन्होंने भी आपत्तियां लगाई वो अपनी आपत्तियां लॉक ज़रूर कर दें ताकि बोर्ड को वो स्वीकार करनी पड़े। अगर आपने लॉक नहीं की तो वो बोर्ड स्वीकार नहीं करेगा, आपकी आपत्तियां वो स्वतः ही निरस्त हो जाएगी, खारिज हो जाएगी। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।